Good morning to all the children. Class first, subject teacher of English lang. English lang का सेकंड चैप्टर है NOUN. NOUN की डेफिनेशन है, डेफिनेशन ऑफ NOUN मीन्स आपको परिभाषा सीखनी है संज्ञा की, रीड करना है, लर्न करना है। The name of anything is called a noun. Name नाम, anything is called a noun. किसी भी नाम या वस्तु के नाम को संज्ञा कहते हैं। जैसे हम जानते हैं, हिंदी में हमने पढ़ा है संज्ञा किसे कहते हैं, किसी व्यक्ति, वस्तु, भाव या स्थान के नाम को संज्ञा कहते हैं। तो ये डेफिनेशन आपको लर्न करनी है। इसके बाद nouns are also called naming word. जो संज्ञाएँ होती हैं वो सभी क्या कहलाती हैं, नेमिंग वर्ड, मतलब एक अक्षर होता है, उनका नाम होता है, ठीक है। इसके बाद look at the pictures and name and the things. देखो और पिक्चर्स, जो पिक्चर बनी हुई हैं उनके नेम, वस्तुओं के नेम लिखना है। आपको पिक्चर दिखाई दे रही हैं सभी, उनके सभी के नेम आपको जो येलो कलर के बॉक्स बने हुए हैं उनमें राइट करना है। सबसे पहले हैट, तो एच ए टी हैट। इसके बाद नेक्स्ट आते हैं bat, B A T bat, S U N sun, J U G jug. इस तरीके से सारे आपको फिल करना है पिक्चर्स को देखकर। इसके बाद नेक्स्ट आते हैं नाउ यू नो, अब तुम जानते हो ना names of persons, places, fruits, vegetables and birds relations. अब क्या देखना है हमें, नेम्स देखना है, पर्सन्स व्यक्ति के, प्लेसेस स्थानों के, फ्रूट्स फलों के, वेजिटेबल्स जानवरों के, वेजिटेबल्स सब्जियों के, एनिमल्स जानवरों के, बर्ड्स पक्षियों के और रिलेशन जो हमारे आपसी रिलेशन होते हैं जी उनके नेम हमें क्या करना है, रिश्तेदारों के हैं हुए या फिर हमारे रिलेशन वाले, उनकी करना है हमें नेम। अब नेम आएँगे उनके तो उसको देख के क्या करना है, भरना पड़ेगा हमें, फिल करना पड़ेगा। जैसे आप देखेंगे आगे पिक्चर में, things like ornaments, furniture are called noun. वस्तुएँ जो आपको पसंद आती हैं सजावट करने में, फर्नीचर को सही तरीके से मतलब ऑर्नामेंट तरीके से लगाने में, उसकी सजावट साज सज्जा करने में उसे क्या कहते हैं? NOUN. Look at these pictures. देखेंगे हम यहाँ पिक्चर, ये पिक्चर्स को। They are names of persons. वे हैं नाम, व्यक्तियों के नाम। Teacher, T E A C H E R, तो ए टीचर, टीचर क्या है? व्यक्ति। Postman, dancer, doctor, uncle, girl, boy, mother, ये सभी हैं हमारे पर्सन्स के नेम, मीन्स व्यक्तियों के नाम। आपको मोर पर्सन्स, जो सबसे अधिक पर्सन्स हैं उनके सबके नेम यहाँ बॉक्स में दिखाई दे रहे हैं। एक्टर, एस्ट्रोनॉट, ब्रदर, पेंटर, टेलर, इस तरीके से देखो सिंगर, सारे आपको जो जितने भी वर्ड दिखाई दे रहे हैं वो सभी किसके हैं? मोर पर्सन्स, अधिक ज़्यादा व्यक्तियों के। अब देखेंगे नेक्स्ट है आपका look at the following pictures and complete the naming words of animals and bird. देखो और पिक्चर को कंप्लीट करना है देखकर। बर्ड को, एनिमल्स हैं, जानवर हैं और बर्ड्स, कुछ जानवर हैं और कुछ बर्ड्स हैं, उनके नेम को नीचे कंप्लीट करना है जो आपके बर्ड से ब्लैंक से। तो डी डबल ई आर फिर किया deer, O W L owl, Z E B R A zebra, Z E B R A, O W L owl, W O L F wolf. इस तरीके से अब देखते हैं कुछ जानवर हैं और कुछ पक्षी हैं, ध्यान रखना। F I S H fish, H E N hen, P I G E O N pigeon, B E A R bear, C A M E L camel, S P A double R O W sparrow, C A T cat, P A double R O T parrot, L I O N lion. ये थे हमारे कुछ एनिमल्स और कुछ बर्ड्स के नाम जो हमने क्या किए कंप्लीट। अब देखेंगे look at the following pictures, these are the names of place. अब देखना है किसके, देखो पिक्चर को, ये हैं नेम्स किसके, प्लेसेस, स्थानों के। जैसे फर्स्ट लिखा है बैंक, फिर है टेम्पल मीन्स मंदिर, एयरपोर्ट, जू मीन्स चिड़ियाघर, पार्क, हॉस्पिटल, चर्च और शॉप। ये थे प्लेसेस के नेम। इस तरीके से आपको पर्सन्स, एनिमल्स, बर्ड्स और प्लेसेस सभी के नाम राइट करने के लिए दिए हैं, आपको रीड करना है, लर्न करना है। इसके बाद आती है एक्सरसाइज हमारी, read the Close and answer in one word. One word के आंसर हैं, आपको कंप्लीट करना है। फर्स्ट पॉइंट है रूम यूज्ड फॉर कुकिंग। जो आपकी माँ कुकिंग खाना बनाती है तो वो रूम यूज कौन सा करती है, उसको क्या बोलते हैं? किचन। क्या बोलते हैं? किचन। तो बॉक्स में भरेंगे K I C H T C H E N, kitchen. तो अब देखते हैं point two, place where people are treated for illness. उस स्थान, वह स्थान बताना है जहाँ प्लेस, स्थान का नाम बताना है कहाँ पीपल लोग आर ट्रीटेड फॉर इलनेस, बीमारी के लिए दिखाने के लिए जब जाते हैं तो लोग कहाँ जाते हैं? हॉस्पिटल। तो आपको भरना है इसके नीचे ब्लू जो बॉक्स है हॉस्पिटल के spelling H O S P I T A L। अब आते हैं point third, place where we go to deposit और टेक आउट मनी। प्लेस उस स्थान का कहाँ है वह स्थान, वी गो टू डिपॉजिट जब हम जाते हैं डालने के लिए, और टेक आउट मनी अपने मनी को सेव करने के लिए, रखने डालने के लिए कहाँ जाते हैं? बैंक, बी ए एन के bank. Place where people go to swim, उस स्थान का नाम बताना है जहाँ लोग स्विम करने जाते हैं, यानी नहाने के लिए। स्विमिंग पूल होते हैं ना, पो उसमें उसका नाम, उसको क्या बोलेंगे? Pond, P O N D. अधिकतर तब आजकल तो सभी जगह स्विमिंग पूल बनने लगे हैं, पर अभी पहले क्या होता था, कुछ बच्चे नहाते थे तालाबों में, आज भी नहाते हैं कुछ बच्चे, तो वो क्या कहलाएगा? पॉन्ड। अब देखते हैं, now look at the picture given below and complete the names of vegetables and fruits. अब इसमें आपको जो पिक्चर्स दिखाई दे रही हैं उसके माध्यम से आपको कंप्लीट करना है। कुछ फ्रूट्स हैं इसी में मिक्स और कुछ वेजिटेबल्स, उनके मीनिंग कंप्लीट करनी है। तो C A double R O T carrot, C A P S I C U M capsicum, T O M A T O tomato, G U A V A guava, C A U L I F L O W E R cauliflower, P E A R pear, P O T A T O potato, G R A P E S grapes, B A N A N A banana. ये थे आपके कुछ वेजिटेबल्स और कुछ फ्रूट्स नेम जिनकी आपको स्पेलिंग कंप्लीट करनी थी। अब आते हैं पॉइंट सी पर। Here are some naming word. यहाँ देखो कुछ नाम है वर्ड शब्दों के। Write the words, write The words under the their suitable heading जो हेडिंग हेडिंग इस है, उसमें आपको लिखना है वर्ड को अंडर करना है मतलब अंडर मतलब उसके नीचे अंडरलाइन करना है या फिर उसके नीचे लिखना है। जैसे कि आपको दिया हुआ है, अंडरलाइन नहीं करेंगे, सीधा राइट करेंगे। जैसे ये प्यूपिल, लोग, एनिमल्स और बर्ड्स, इनके नीचे आपको प्यूपिल्स ढूंढ के लिखना है इस बॉक्स में से कि कहाँ कहाँ पर प्यूपिल्स लोग हैं। जैसे सन मीन्स पुत्र, तो ये ले लिया हमने। फिर नर्स, तो नर्स ले लिया। इसके बाद मदर, तो कुछ प्यूपिल हैं जो वो यहाँ राइट करेंगे। एनिमल्स हैं इस बॉक्स में से ढूंढ के यहाँ राइट करेंगे और पक्षी यहाँ पे बर्ड्स। तो आप देखते हैं पहले प्यूपिल, तो हमने ऐड कर दिए, फिल कर दिए आपको son, nurse, mother, doctor, teacher. Animals हैं कुछ जानवर, तो उनके नाम भी horse, sheep, elephant, monkey, zebra. Birds हैं कुछ स्पैरो, आउल, डक, पीकॉक और डक। इसके बाद आते हैं वेजिटेबल्स एंड फ्रूट्स। अभी चल रहे थे हमारे क्या प्यूपिल, एनिमल्स और बर्ड्स। अब नीचे वेजिटेबल्स एंड फ्रूट, सब्जी और फल के नाम लिखना है एक जगह, एक जगह प्लेस स्थानों की और एक जगह थिंग्स। तो अभी आप देखेंगे नेक्स्ट में वेजिटेबल्स में लिख लिए हमने और फ्रूट्स में, तो क्या है radish, guava, cabbage, online, pear, कुछ मिक्स हैं फ्रूट्स और कुछ वेजिटेबल्स। फिर है प्लेसेस, स्थान उसी बॉक्स में से छांट कर लिखना है। तो बैंक, प्लेग्राउंड, टेम्पल, मार्केट और फायर स्टेशन। इसके बाद आते हैं थिंग्स, वस्तुओं को cot, coat, cup, television, chair, book, ये हमारे वस्तुओं थिंग्स के नाम। अब देखते हैं नेक्स्ट है underline nouns in the following sentence. Underline करना है आपको सेंटेंस के नीचे। राइट देम, उन्हें on the blanks given along side, एक साइड में अलोंग साइड जो अकेले साइड अकेले हैं आपके क्या कुछ ब्लैंक्स हैं जो आपको देना है उसके आ, क्या भरा जाएगा इसमें, अंडरलाइन करेंगे या फिर इसमें, तो आप देखेंगे अंडरलाइन कर दिए मैंने। Seema is going to Delhi. Underline nouns जो संज्ञा है उस पे करना है। नाउन्स मीन्स संज्ञा, आपको मैंने बताया डेफिनेशन लर्न करनी है नाउन की, तो नाउन बताना है। जैसे Seema is going to Delhi, तो इसमें संज्ञा क्या है, पर्सन्स का नेम यानी सीमा। इसके बाद अगर सेकंड वाले पॉइंट में देखेंगे, शिव इज माई ब्रदर, तो पर्सन्स क्या है? शिव, तो उसके नीचे क्या किया? अंडरलाइन, और दिल्ली पे भी किया क्योंकि ये प्लेस का नेम है। मैंने क्या बताया? व्यक्ति, वस्तु, स्थान या भाव के नाम को संज्ञा कहते हैं। तो इसमें व्यक्ति और वस्तु है, प्लेस स्थान है, इसमें शिव और ब्रदर दोनों पर्सन है। इसके बाद गर्ल, दीज गर्ल, ये गर्ल लड़कियाँ हैं, वो क्या है? NOUN. चिल्ड्रन क्या है? NOUN. ट्वाइस वस्तु है तो क्या है? NOUN. प्योरिंग, पियोन, पियोन क्या है? व्यक्ति। बी मधुमक्खियाँ, ये है पक्षी और इंसेक्ट, तो इसके नीचे भी अंडरलाइन क्योंकि किसी व्यक्ति, वस्तु, स्थान या भाव के नाम को संज्ञा कहते हैं। टीचर और मोहन, इन दोनों के लिए ये NOUN में हमने अंडरलाइन किया। जो संज्ञा बता रहे हैं सेंटेंस में, NOUN बता रहे हैं, उसके नीचे अंडरलाइन करना है। ये था आपका चैप्टर सेकंड जो कंप्लीट हुआ इंग्लिश लैंग का। अब करेंगे हम नेक्स्ट चैप्टर थर्ड। यहाँ तक आपको फेयर नोटबुक में बुक करना है, रीड करना है और बुक में भी फिल करना है। बेस्ट राइटिंग में नोटबुक बनानी है फेयर सभी को।